हाई गाइज कैसे हैं आप तो गाइज आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू अडेंटिफाई औरिजिनल एर्पोर्ट्स प्रो वर्सिस फेक आप औरिजिनल और फेक में कैसे अंतर धूंडें तो आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहा हूं तो चलिए देर किये बिना वीडियो को शुरू करते हैं गाइज अगर मैंने के बॉक्स की भी बात करूँ ना तो वह भी बिल्कुल सेम है आप जच ही नहीं कर सकते कि वह औरिजिनल है यह फेक है इवन जो इंडियन वर्जन है जो हमारे यहां पर इंडिया में आते हैं और जो उन पर सकते फस्क बाहर तो मतलब धोका खाई जाएगा सो में से तकरीमन 90% लोग धोका खा जाकते होंगे और वह बता नहीं सकते कि यह औरिजिनल है यह फेक है सबसे पहले मैं आपको फेक एरपोर्ट प्रो दिखाता हूँ हम दोलों की अन्बॉक्सिंग करते हैं अंदर देखिए सारे स्टिकर्स सेम है जो भी आते हैं इनमे उसके बाद टैकिंग तक सेम है नीचे डाटा केबल है और जो इयर प्लग्स होते हैं वो भी इनमें सेम दि हुआ है यह देखिए कोई फस्ट बायर तो इतनी जल्दी अडेंटिफाई नहीं कर सकता यह औरिजनल है यह कॉप्पी है अब इसको अडेंटिफाई कैसे करेंगे मैं आपको वह बताता हूँ जो यह फेक एरपोर्ट प्रों है लाइज इनकी इतनी ज्यादा मास्टर कॉपी आ चुकी है मार्किट में इवन एपल ऑथराईज जो सर्विस सेंटर हैं वो भी इतने ज्यादा हरान हो चुके हैं कि उनको भी पता नहीं चल पा रहा कि यह औरिजनल है यह फेक अब यह दे यह एपल की और थ्राइज साइड पर भी यह जो मेरे फेक एरपोर्ट हैं इसकी वरंटी शो करेगा यह देखिए इसका सीरियल नंबर मैं आपको यहाँ पर अपने फोन में एंटर करके दिखाता हूं कि यह देखिए जो इसका सीरियल नंबर है जो फेक है हमारे इनका सीरियल नंबर मैंने एपल की ऑथराइज साइड पर डाला है आप यह देखिए जैसे मैं कॉंटी निंग करूंगा यह देखिए एपल की साइड पर भी यह वैलिड एरपोर्ट प्रो बता रहे हैं यह देखिए वैलिड पर्चेस डेड टेक्निकल स्पोर्ट रिपेर एंड सर्विस यह सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूँ अगर आप यह ऑनलाइन भी अगर बाय कर रहे हैं किसी साइड से तो ध्यान से कीजिएगा क्योंकि साइट वाले भी अपने हाथ खड़े कर देंगे अगर वो तो सीधा यह कहेंगे आप उनलाइन चेक कर सकते हैं इसकी वरंटी वैलिड है बट मार्किट में इतनी ज़्यादा मास्टर कॉप्पी आ चुकी है आप उनको जजी नहीं कर सकते हैं आपके सामने ही है अब मैं आपको यह दिखाता हूँ यहां पर कि अगरे अब यह मेरे हाथ में और इजिनल है अब मैं इसको इस फोन के साथ क्नेक्ट करूंगा यह देखिए यह कनेक्ट ओ चुके हैं अब इसको में अपनी अब आई टियर प्लग मड़ा होता है अब यह देखिए सबसे पहने तो यह अनिमेशन देखिए जो फेक एरपोर्ट वर्जन है उनका एनिमेशन देखिए यहां पर और ऑरिजिनल एरपोर्ट का एनिमेशन यह है यह देखिए गाइज आप खुद देख सकते हैं सेकंड तिंग जब आप फेक वर्जन पर ऐसे टैप करेंगे तो यहाँ पर यह आप्शन दिखाएगा नॉइस कैंसलेशन की ओफ और ट्रांस्पिरेंसी और जब आप इस पर टैप करेंगे यह एपल ने यह न्यू फेचर इंट्रड्यूस की है स्पैशल ओडियो के लिए यह इसलिए इंट्रड्यूस किया गया है ताकि मार्किट में पाइरेसी रुख सके क्योंकि इतनी ज़्यादा फेक वर्जन है और इतनी ज़्यादा मतलब कॉपी आ चुकी है मार्किट में कोई identify नहीं कर सकता सिरोफ और सिरफ ये दो तीन चीजें ऐसी हैं जिससे आप identify कर सकते हैं original है या फेक यह देखिए यहाँ पर यह option आ चुकी है special audio की और यहाँ पर यह option नहीं है अब यहाँ पर आप click करेंगे तो यह three options हैंगी जो में है यह देखिए यह देखिए अनिमेशन देख लिए आपने यह देखिए और इसके अनिमेशन देखिए अगर यह आपको अनिमेशन भी सेम मिल जाते हैं बट यह अभी तक इतनी ज्यादा मास्टर कॉपी नहीं जो यह special audio का feature यह दिखा दे अब आपको गाइज एक और चीज दिखाने जा रहा हूं ताकि आपको और ज़्यादा clear हो जाए जब आप Bluetooth में जाके यहाँ पर जाएंगे नीचे टैप करेंगे जो original version चल रहा है वो यह चल रहा है 3E751 और यह duplicate में यह version नहीं मिलेगा आपको duplicate में यह देखे जीरो भी यह something कुछ और होगा बट model नमबर देखे बिलकुल सेम है आप खुद देख सकते हैं तो guys आप अगर online order करते हैं तो उससे तो मैं आपको कौँगा बचके रही है क्योंकि अगर आपका online से गलती से आ भी गया और अगर आपका एरपोर्ट अगर आपका warranty भी शो कर रहा है तो भी वो यकीन नहीं कर पाएंगे आप यह original है के fake है क्योंकि first buyer जो है वो जजी नहीं कर पाता है यह original है यह fake है क्योंकि आप packing देखिए अंदर से अगर आप चेक करेंगे इनकी डाटा केबल तक सेम है यह प्लग तक सेम है कुछ भी नहीं सिर्फ दो तीन चीज़ों का फरक है जो बता सकते हैं फेक जो वर्जन है यह market में around 3000 की हैं जो original वाले हैं यह around 22,000 की हैं इतना जार हम piracy को पकड़ सकें और जो fake version आ रहे हैं market में इनको रोग सकें आप खुद देख सकते हैं apple की जो site है उस पे भी यह clear show हो रहा है पि इसकी अभी तक warranty valid है तो I hope guys आपको आज की यह वीडियो मेरी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को like और subscribe करना मत भूलना अभी के लिए इतना ही धन्यवाद